आज हिंदी दिवस के उपलक्ष में कक्षा एक के छात्रों द्वारा बार हाथ से कभी सम्मेलन का आयोजन किया गया है और मुझे यह बताते हुए अतियंत हर्श हो रहा है कि आज इस सुवज़र पर हमारे बीच है हमारी माननिय प्रधाना अध्यापी का सुश्री संजुमजिथी मैम हम आपका स्वागत करते हैं मैम कुछी देर में हमारे बीच होंगी हमारी मुझे अतित्थी माननिय मनीशा शर्मा मैम जिनके प्रोटसाहन और मार्ग दर्शन पर इस काले करम का आयोजन किया गया है एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए हमारी माननिय अध्यापी का, प्रधान अध्यापी का, सुशी संजुम सिठी माम का और मनीशा शर्मा माम का तो इसी के ताश शरू करते हैं बाल हाग से कभी सम्मेलन तो मैं आपको बता दूँ कि आज का अफसर बड़ा निराला है आज यहाँ नूर बरसने वाला है एक बार जोरदार तालियों से कारेकरम शुरू किया जाए अरे कारेकरम तालियों के ताल शुरू होने वाला है अब हाथ से कवी समेलर की बात हो और मस्थरे कव्यों की चुक्या नहों और अगर चुक्या हो तो क्यों कहें नहों ऐसा कैसा हो सकता है भला तो आए मिलते हैं अपने लंग्य मुल्ले कव्यों से तो आज हमारे बीच हैं श्रिहान, अवंतिका, युवान, साथ ही धती हैं सयांच, गिरीच, सिधार, बीच बीच में मटक रहे हैं अव्युक्त, इवान, माहिन और यश्रस्टी और घोर की ताल पर नाच रहे हैं अमाईरा, आदित्वी, देदान्थ, और कभी तो जो किसी को नहीं जानता, वो इनहीं जरूर है जानता, ये है हमारे बालकवी श्रिहान गुपता, और हिंदी है इनकी प्यभाशा, अगर हो कहीं भी हिंदी की मर्यादा की बाद, तो उच्छल जाते हैं ये बाद बेबाद नमस्कार, जय हिंद, हिंदी है हम बतर है, हिंदो सिता हमारा, कहते है हम हिंदी में इजान, हिंदी में इशान, आईए आईए, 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 जाने मुझ से, श्रीहान से, अगिंद की क्या दशा हुड़ी है आज बताता हूँ, आज सुनाता हूँ, हिंदी की दशा को जड़ताता हूँ, मेरी कविता हमारी हिंदी से हिंदी हिंदी कहते बस हम हिंदी को ही भूल गए अपनी मीठी बोली को अब जाने कैसे हम भूल गए है हिंदी तो भाया अब बस नेटा जी की बोली है मेरी तेली तेली मेरी अब बस अंग्दी जी ही बोली है एक दिन दर्फार मेलान हुआ, हिंदी को समान हुआ 14 सिटमबर को हिंदी जीरोस बनान को प्लान हुआ पर हाई डी किसमर ये सब भी अंग्रेदी ने, अंग्रेदी से, अंग्रेदी ने कहा Come on, that's five great Hindi day चलो, हिंदी जीरोस बनाता है क्यों भाई, हमने भी सोचो, हम भी हिंदी जीरोस बनाता है सोशल मीडिया पे भी थोड़ा हम फ्रेमास हो जाते है एक भी ट्यूटर इंसिग्राम पे चलके अपनी फूटोर चिपकाते है हिंदी हिंदी, उस आधी हिंदी के गुर्णाते है स्थान निवाद वाँ, वाँ, श्रिहान इसकी बात पे बता दू, कभी नीरज कहा करते थे जो कविता सुनने बैठता है, जब वा घर वापस जाता है तो हिंदी का सर उचा पाता है तो जोर दार तालिया हो जाए एक बात पे श्रिहान के लिए अब जो अगली कवित्री हमारे बीच आ रही है ये है हमारे हर्पन मौला हुई ड्रॉम अवंति का देवी गाना हो गिटार या फिर कविता इनके जैसा दुनिया में और ना कोई दूजा बच्चों के लिए उठाई है आज इनोंने आवाज देखें कैसे मिलता है इन्हें परिशानियों से निजाल पाप ओले पर परो उजी मं किरे लो चुना सा बर्लो नेश्च आवी सुदी लिए सुनियों से लो गॉँ जगी आवे कि-दू तुनियों सबस्दी ये जिया पुविया ज्याव इन्हां आवाज इन्हे नहे बाद कर दे दुनियों से तंज़ वाव वाव क्या लैवाद्ध तरीके से बच्चों की परेशानिया बताएं आपने अवंतिका मजा अगया तो जोरदार तालिया हो जाए वंतिका लिए एक बद फेट से अब का माम अपने का बहुत सारे अभीभावकों का कहना है कि वे सुन नहीं पा रहे हैं तो मेरी अप सबसे निवेदन है कि अदि आप नहीं सुन पा रहे हैं तो इस मीटिंग को एग्जिट करिये और फिर से जॉइन करिये अच्छा ठीक है माम हम आगे बढ़ते हैं तो अवंतिका के बाद हुई ड्रॉम अवंतिका देवी के बाद चलिए अब जो कवी आ रहे हैं उनकी खासियत बता दू तो बाते हैं इनकी गोल मोल और बातों ही बातों में आज खोल दी हैं अब घर जाकर पड़े नडार और खड़ी न हो जाए इनकी खाट तो हमारे नन्य कभी यूवान शर्मा के लिए जोर दार तालिया हो जाएं नमस्कार हेलो आदाब सस्या कार पहले हम देते अपना परीचे यूवान शर्मा है हमारा नाम सबको तंकरना है हमारा कार हम अपनी घर की शान और सबके लोग के जान हम वैसे तो हर कारी में राजा होते हैं आप पापा पर मेरी कारी में वो पशान है मैं और पापा तो चलिये सुनातो अपनी घर की कारी अपनी जुवानी आओ आओ एक बात सुनाओ अपने ज़़ की रास बताओ ममी मेरी बडी से जानी है मेरी घर की जानी घर में चलती उनकी ताला शाई पापा से करा के सपाई रोज मुझे दंदा दिकाती सुबा सुबा ओन्लाइन पिलादी गुनवाई मैं मचते मैं पापा मुझे है बचाते रोज बचारे डान खैकाते हर रोज एक खाना भखाते मम्मी को अपने हाथ सिखलाते पापा और मैं बड़े प्रशाद मम्मी से बचना हमारा काब हे बगवान हे बगवान कब खतमों के करोना काल हम सब है बहुत पशाद अब तो कुछ कर ले बगवान हाई हाई वान शर्मा पहली बार मुझे लगा है कि देश के पुरुषों को भी सशक्तिकरण की काफी जरुरत है जोड़दार तालिया हो जाए इनके लिए तो थोड़ा सा प्यार थोड़ी दुआई अदा कीजिए और सयाश चितकारा के लिए जोड़दार ताली बजा दीजिए समझा है इनोने ओनलाइन क्लास का दर्द कोई हो नहो सारी मैड में है इनकी हम दर्द अनामिका माम हमारी माननिया मुख्या ध्यापिका जी हमारी आज के मुख्या थी हमारे पीछ है मुझे नमस्कार माम आपका अभिनंदर है इस कारेक्रम में हासे रसकविता के कारेक्रम में आपका बहुत-बहुत अभिनंदर है मुझे यह बताते वे अत्यांत हर्ष हो रहा है अभी भावगन कि अब हमारे बीच हैं हमारी माननिय प्रधाना अध्यापिका, प्रधाना चार्य महद्या, श्रीमती मनिशा शर्मा मैम एक बार जोरदार तालियों से इनका स्वागत कीजिए इन ही के मार्क दर्शन और प्रोसाहन पर इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है आपका स्वागत है माम और कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए हम चलते हैं सयांज शितकारा के पास तो एक बार से आपको बता दू थोड़ा सा प्यार थोड़ी दुमाई अदा कीजिए और सयांज शितकारा के लिए एक बार जोरदार ताली बजा दीजिए समझा है इन्होंने ओन लाइन ग्लास का दर्द और कोई हो नहो सारी मैडमे है इनकी हमदर्द सयांज कैमरा इस नॉट वरकिंग कैमरे नहीं चल रहा है करेड़ी भाराचेट बाराचेट फिल्टड थां हांजी, से हांजी साथ जयाउश नमस्कार मेहू आप सब का प्यारा राज तो लारा ओन लाइन कच्छा का मारा प्यार शुरू से बोले शुरू से बोलिये बेटा मैं हूँ आप सब का प्यारा राज तो लारा ओन लाइन क्लासेश का मारा मैं हूँ सयान चिटकारा आज मैं आप सब को आया हूँ हसान ने और ओन लाइन क्लासेश का दुखडा सुनाने MS-3 ने बड़ा जुमाया पड़ा पड़ा कर हमें पकाया गर जो था आराम कडेरा कच्छा का क्या स्वांग रचाया MS-3 ने बड़ा जुमाया पहते शिफ टीचर अब तो माप आप दी क्लास के भी तर आसान आप कोई भी भाया MS-3 ने बड़ा जुमाया बच्छे भी तो तेज बड़े रखते अपने कान खड़े तब ना सुल जे सवाल का स्लूशन फटाक से कहें मैं पूर कनेक्शन फिर टीचर का से रचकर आया MS-3 ने बड़ा जुमाया म्यूट अन्यूट का खेई ने राला मैडम को भी मुश्किल में डाला होता हर दम गड़ बड़ जाला कि साफ़त से पढ़ाए पहला ओमवक होते है डाउनलूड क्लास वक होते है डाउनलूड अप ओडाउन के इस चकर ने ना जाने कितना हो जाया MS-3 ने बड़ा जुमाया अन्यूट मैम आपका माइक ओफ है अपना माइक ओन कर दीजे हम तो चलिए आगे कारीक्रम को आगे बढ़ाते वे चलते हैं नन्हे कवी गुरीट सिंग की और तो नन्हे कवी गुरीट सिंग किसी अजूबे से कम नहीं हसी कोई रोक ले किसी में दम नहीं संबाल के बैठना वरना उड़ जाओगे हासे कवियों में इनसे बड़ा कोई बम नहीं नमाशकार मेरा नाम गुरीट सिंग है आज मैं आके सामने एक हासे कविता सुनाने जारा हूं जिसका शीशक है मैं दूला बनने वाला हूं खामोश हो खामोश हो कुछ मत बोलो मैं कुछ नहीं सुनने वाला हूं दो चार दिनों की देरी है मैं दूला बनने वाला हूं आएगा बैंच बजेगा बाजा जगेंगी चारो और दिवाली पादर का इतना कहना है कि सिंगर भी आने वाली है नया तीवी लगवालूँगा नया तीवी लगवालुगा सब काम चलेगा बिदिली से सच कहता हूँ देख भी लेना औरते फिरेंगे तितिली से साइकल को पेंशन दे करके मैं काम खरीदने वाला हूँ दो चार दिनों की देरी है मैं बुला बनने वाला हूँ वह वा गुरीप वह वा क्या बात है और आज जो तेवर आपने दिखाए हैं, दूला बनने के लिए एक बार दूला बनने के दुश्प्रभाव जरा युवान शर्मा से जरूर पूछ लिजेगा अब जो बीच हमारे घिका रहे हैं, ये कुछ बोलें तो हसी आती है और कुछ ना बोलें तभी हसी आती है तो भई जब हर ओर है करोना, तो जरा इनकी बाते भी सुनो ना, हरकते इनकी देखो ना, पेट पकड़ कर हसो ना, ये है हमारे नन्हे कवी सिध्धार खत्री करोना-करोना-करोना-करोना-करोना इन दिनों हैं हर तरफ करोना उधर करो ना, अब तो स्कूल अपन करो ना, ममी पापा की सुनो ना, घर के काम करो ना, मास पैन के रखो ना, हरे टाइजर इस्केमाल करो ना, भार मत निकलो ना, प्ली स्कूल अपन करो ना, अब तो अमारी सुनो ना, बहुत सताया, बहुत रिलाया, अब तो हसा हो ना, प्लीज स्कूल ओपन करो ना वा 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 क्या बात है अरे क्या बजाते रहें मित्रगर्ण ये कभी है तालियों की खुराक मिले तो कहीं भी चल पड़ते हैं तो ये जनाब जो आ रहे हैं पता कम है अनुप कम एशे मैप मैम आगे बड़ी है एक्स्कूज मी मैम जी बेटा बोलिये बेटा मैम वीडियो इस दिशेबल अच्छा जब आपकी बारी आएगी तो वीडियो के निबल कर दिया जाएगा तो इनके बारे में बता दू ये पता कम है पड़ता ज्यादा उत्तर कम है सवाल ज्यादा इनको तालियों की खुराग देते रहे कभी अव्युक्त श्री नवाशन बच्चे कम है बवाल ज्यादा नवस्कार मेरा नाम अगुश्रे निवासित है और आज मैं आपको एक खास से कव्ता सुनाने जा रहा है जिसका शीविशक है मम्मी और शिपकली देवियों और स्केजनों अपने अपने कुर्शियों के नीचे देखो कहीं शिपकली तो नहीं अव्यों साथिक नहीं रहे बेटा हम आपको देख नहीं पा रहे है थोड़ा पीचतों हो जाईए एक दिद मम्मी मेरी जोरों से चलाई पूचा लाया हो जैसे दिवारे भी धर धर आए हम भागे कमरे की और अचक नजारा पाया मम्मी याचक कली को आमने सामने पाया लगा के नशाना मम्मी ने घुमा के मारा जूता छेप कली तो मरी नहीं नया फूलदान तूता मम्मी की मदद करने दोड़ी आई बाई फिर तीनों ने मिलकर पूरी घर की दोड़ लगाई जान बचा कर छिप कली अपनी घर भागी हाथ हाथ कर बच्चों को बात बताने लावी क्या बताओं बच्चों मैं कहां सिवच कर आई हूँ जान सिवचा ली अपनी मैंने लेकिन फूच कटा कर आई हूँ अरे वह अव्योक्त क्या बात है एक राज की बात बता दूँ आपकी मम्मी का ही नहीं छिपकली देखकर दुनिया की सारी मम्मीों का यही हाल है तो आईए स्वागत करते हैं अपने अगले कवी का और नन्य कवी इवानपुरी कवी कम है मस्करे ज्यादा गुलाटी बच्पने वाली और हरकतों से है दादा पर माल चोखा है गारंटी वाला आपको लोट पोट कर देंगे यह है मेरा वादा मुमस्कार मेरा नाम है एवानपुरी प्रता हूँ मैं विकासपुरी करूंगा ऐसी जाबू गरी हुँँँगी सारी नगरी यहाँ आज मैं आपको दसाने और गुद गुदाने आया हूँ मेरी कवीता है आज के कासन आज के के पैसन है अरे राली रे बाबा चाचलते चाटी जैसे बामी लपी है मामा बाल खड़े को लड़कों के जैसे सिर्पे खो काटे ना सुनते वो बाल किसी के चरे वामी तक्तों की तो बात न पूझो है पत्लून तीली रली बाते इंकी बड़ी बड़ी है रदमाग है खाली कान में बाली कराहत में हो की तियार चले है दर से तुरी खट में करसारे सिंगार शक्खोई पूझे निसे बुया क्या ही रांदाज पलक की बूले साहिल मेरा आइन बुको बाल मैं तो बस इतना जानू की ये कहना है सच्छा खाओ जो तुमें पसंदो पानों लगे जिसको अच्छा वाव वा इवानपुरी एक बार जोरदार तालिया हो जाए इवानपुरी के लिए भाई पैशन के तो हैं हम भी तताय करना खूब चाहे पर कुछ समझ ना आए तो जो अगली कवित्री हमारे बीच आ रही है इनके बारे में आपको बता दूँ ये कोई पेशेवर कलाका नहीं पिर भी समर्पित कितनी है इनके लिए खूब तालिया बजाए ये तो हमारी अपनी है माहिन घुता है इनका नाम और हस्मा हसाना इनका काम नमस्कार कहो कैसे हूँ आप क्या आप सब भी हस्मा चाहते हैं हाँ कि ना अरे हाँ तो आप सब भी अपनी कुर्सी की पेटी बान लेजिए ये लाएं की हस्ते हस्ते किसी और की खर्सी में गर जाएं तो मेरी कभी जब किशी शक है आर्लाइन पासिज डूम बाबा ने किया जमेला घर को बनाया स्कूल का मेला डूम बाबा ने किया जमेला घर को बनाया स्कूल का मेला पहले तुबा स्कूल में टीचर, अब तो मा बाप भी बन दे टीचर घर में तो सक्तूल बने हैं, खुद को समझे सक्ती चर्ष हम बाचे, हम बाचे, बरे चिलाक जो मैडम पूछे सवाल, करते हैं, हाथ खरे जो मैडम पूछे बड़े सवाल, बोलते हैं, ने तो इसूद बड़े बच्चों में भी खेल बनाया, म्यूट अन्यूट अन्यूट मैडम को भी परास पाया पेपरो में भी मड़े मज़े, सब को नमबर पूड़े मिले रूम बाबा ने किया जमेला, गड़ को बनाया स्कूल का मेला अरे वाव वाव माहिन गुपता, जोरदार तालिया हो जाए इनके लिए और भी तालिया बजाते रहे, तालियों का सिसला चलते रहना चाहिए हम, तो ये कवित्री हमें बड़ा हसाएं, मुझ करे टेड़ा, फिर भी मन को भाएं इनकी मम्मी इनहें बड़ा सताएं, देखें, आज ये हमें क्या-क्या बताएं तो जोरदार तालिया बजाएं कवित्री यर्शस्वी के लिए नमस्कार मेरा नाम हिश्वी है, आज मैं आपको हैसे का बीटा सुनाने जारी हूँ इसका चीशक है मेरी मम्मी विशितमधारी है लोगों के भीर में अलग नजर आ रही है मेरी मम्मी बिसे तंधारी है पिठके मुझे पढ़ने को खुद बचार जा रही है मेरी मम्मी बिसे तंधारी है पापा मेरे सीजे साड़े खुब खरचा करा रही है और सुनो चुट्टी की दिन पापा से जारू पचा बर्तन जूलबा रही है मेरी मम्मी बिसे तंधारी है मेरी मम्मी विजितम धारी है कहती हूँ कहती हूँ देखो मुझे बड़गर पिज़ा मुझे सिलाड खिला रही है खुद सहले कि सहल कोईगा पेवर आरी है मेरी मम्मी विजितम धारी है मेरी मम्मी विजितम धारी है बैच के टीवी के आगे कौन खा रही है मैंने का मेरी वारी मुदू सुलाने ले जा रही है मेरी मममी भी शितम धा रही है क्या कबिता कना हैं! मम्मी जी हम और भी आपके सितम की दाध भी देंगे जो आप सितमन अढ़ाती तो ये कमिता न होती ही । हाई ये दुनिया ने क्या धाया सितन सब हुए ओनलाइन पस गए बच्चे हम, टीचर की सुने या घरवालों की हम, जो सब कभी न किया वो सब कर रहे हम, बाल समाती ना खरे दिखाती, अपनी चुल्पलाहट से सब को हसाती, ये है हमारी बाल कवित्री, अमाईरा नरोता। अमाईरा, अन्मूट ये माईक, बेटा अपना माईक अन करो, अमाईरा नरोता है, मेरी का बेटा का सीष्चा है, बोल की अर्लाइन करक्षा, बाते थे सब अर्लाइन करक्षा में, तभी आया पीछे पे गोलों का स्की में, मन्मी भागे दूद का गिलास लेकर, बोलो उचल पारा लाप्टॉप उठाकर, इद्याक्टी को ने डॉन्ट, बींच मुठी दिखाई, बोलो तर गिया, उपर से माचिल आई, पेता तूदी लो पहले, फिर कस्त की बारी आई, बोलों ने एक्षा लास चड़ाया, जम से बागे बाग्रास लेमें, क्या था फिर दूद पेट में गूम रहा था, चक का रखा कर गार रहा था, बोलो ने बदला आई, बेट गया सुद पासन में, अब क्या होना था, उचल कर गिला लाप्टॉप पर, मैरम सब कुछ देख रही थी, मैरम ने ठकपर मारा ला तौपर, को लू लगागा जहला ने, मैरम अम्मी के टक्टर में, गोल उपस गे, आउनलाइन कक्षा में, हाँ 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 वाँ वाँ अम्म आईरा नरोता क्या सजीव चित्रन क्या है अपने ऑनलाइन कक्षा का एक बार जोरदार दालिया हो जाए इनके लिए हाँ ये है हमारी किसी का माई कॉन है क्रप्याव से बंद करें तो अब जो हमारे बीच आ रही है ये है हमारी प्यारी कवित्री थुपी रुस्तम अधित्री चहरा है सीधा आठी बड़ी-बड़ी जब इनके घर मामा है आते सब को छुल्टा-पुल्टा कर जाते कैसे आए सुने इन्ही की जबानी मैं वो कनभुरी आदित्री और आप सब को मेरे नमस्कार आज का मेरा विचार हस्नाव हाजरूरी है मेरे यार तो टैशन चुड़ो यार हो जाओ मस्ती के गाड़ी में सवार पहन कार सफेद गुर्टा-पैजामा पेश करती हूं का वित्ता मेरे बुलकर मामा मेरे मामा बड़े बुलकर दिम्भर गरते रहते गरबर दिवाली में गुपाड़े हैं लाते होली में पत्तांग जनाम देन पर खुब ओड़ाते सब के उपर रंग मेरे मामा बड़े बुलकर दिम्भर करते रहते गरबर मामा से स्यब जिमक वाओ ले आते वो राशन उनकी इस आदत से मामी की बाच आती ठाशन मेरे मामा बड़े भुलकड दिंबर करते रहते गरबाड मामा फिर भी अच्छे लगते सब कर भुसाते जब भी मामा घर हैं आते संधेरो फशियार आते अरे वा अधित्री तो क्यों ना मामा जी को इस बार होली पर दिवाली कहे कर बुलाएं और लाई जो गुबारे साथ तो उठी से उनका स्वागत हो जाए जोरदार तालिया हो जाए अधित्री के लिए अब किसी ने कहा ये सुनाओ किसी ने कहा वो सुनाओ अरे हम तो करोना कर हसा रहे हमारे लिए जरा ताली तो बजाओ आ रहे है नन्ने कभी वेदान सिंग एवन मेरे प्यारे से है फाटियों मेरा नाम वेदान सिंग है आज मैं आके समख एक हासे वेइं कभीता प्रस्तत करने जा रहा हूँ कभी तक अशी शक है करोना और कूल करोना के काल में कूल हो गए पाण ति मड़ खपा पड़े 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 पड़ी हो गए मंद के सारे यान खो गए गिंते गिंते आज अठारा महिने हो गए इससे पहले सारी पढ़ाई हम सब चाएं भूल जली करोना को भागाओ और जली खोलो स्कूल वाव वाव विदान सिंग क्या बात है वैसे आपको बता दूँ आज ही मौका है इससे पहले बुद्धी मंद हो जाए आज हमारी प्रधान अध्याफिका और हमारी प्रधान चार्या मोहरया हमारे बीच ही बैठी है धीरे से प्रस्ताव खिसका ही दीजे अपना तो स्कूल देख रो तेटे कभी अब या सताए घड़ी घड़ी समझ गए ये थी वो भूल आप बहुत बहुत जानने दो स्कूल तालियों के साथ स्वागत कीजे हमारे बाल कभी कभीर वाही का कभीर या माइक इस ओफ कभीर स्विच ऑन या माइक और लाइन का जमाना है पर क्या किसी ने बच्चू के ज़द को जाना है तो आएए मैं आपको हर बच्चे की दिल की आवाज सुनाता हूँ अमास चाने राम उप्रिया सब आती हूँ तेरा नाम कभीर वाही है आज मैं आपकी सामने हाशी का इस दिल करने जा रहा हूँ जिसका शीशक है ओल्लाइन प्लास ओल्लाइन की पढ़ाई पढ़ते हम तो हो गए बोच बेंके टीश्वर की बस में जाए ये दिल मांगे मोर, ये दिल मांगे मोर कभी तारलेट में कबता कांख गणाए इतने जिंशे नहीं शना स्कूल गंटी का शोर कभी टोलेट कभी क्लास में कभी हम खेलें खेल एक दूटे के पीछे दोने खूब लगाए जोर स्कूल में आई दोस्त बनाए नए नए हम रोर शिवांगी मैं, कभीर को अन्मूट करिए प्लीज कभीर, कभीर बेटा, कभीर आपनी तरफ से म्यूट कर रखाए बेटा माइक को खोलो, माइक को अन करो माइक को पीजिए प्लीज जिसका शीशक है ऑल्लाइन क्लाफ ऑल्लाइन की पढ़ाई पढ़ते हम तो हो गए बोर विंके तेश्वर की बस में जाए ये दिल मांगे मोर कभी मुपाई कभी टैबले में कब सक आँख गड़ाए कितने दिन से नहीं सुना स्कूल घंटी का शोर कभी टॉयलेट कभी क्लाफ में कभी हम खेले खेल एक दूजे के पीछे दोड़े खूल लगाए जोर खूल में आए दोस्त बनाए ब्लैन आए हम रोल एक दूजे के साथ मिलकर डास करें घंगोर खूल में रहते आदा दिन हम ममी को आरा मिले अरे वा कभीर वाही क्या बात कही है अपने हम भी यही चाहते हैं कि जल्दी वर दिन आए कि जब आप स्कूल से चले घर की ओर तो आपकी ममी जट से खोले डोर इसे के साथ हमारे नन्हे मुन्हे कभीयों के लिए एक बार जोर दार तालियां बजा दीजे और जो आपने इतने भैरे पूर्वक प्रोजसाहिद करते हुए इन्हें सुना अपने लिए भी एक बार जोरदार तालियां बजा दीजे इसी के साथ अब मैं अपनी माननी प्रधान अध्यापी का सूशी संजुम सेथी मैम से आग्रह करूंग सबसे पहले तुम्हें आप सबसे निवेदन करूंगी कि इन नन्य कवियों क्या उच्छा और बढ़ाएं इन्हें प्रोचाहिद करें एक बार जोरदार तालियों के साथ अध्याप्राइए इतने अच्छे तरीके से अपने भावों को व्यक्त कर रहा था इतने प्यार से और देखकर विश्वास ही नहीं हो रहा थे कि यह वही बच्चे हैं जिने हमारे हातों में तीन-चार महीने पहले ही सौपा गया था और यह वही बच्चे हैं जो उसक्षायद समर्थ नहीं थ इतना कुछ करने में पर आज इन सब को देखकर बहुत गर्व कानुभव हो रहा है एक बड़ जोड़ता तालिया फिर से आप सभी का धन्यवाद करना चाहूंगी कि आज आप सब ने अपना अमूले समय दिया इन सब इस प्रोग्राम का आयोजन हो पाया सिर्फ आपके प्रोचसाहन और आपके सहयोग के कारव मैं आप सब की धन्यवादी हूँ और आशा करती हूं कि आगे भी हमारे हर कार्यक्रम के लिए आप हमें अपना पूरा सहयोग देंगे इसी के साथ धन्यवाद धन्यवाद अनामिका मैम धन्यवाद मेरी पूरी टीम का जिनकी वजह से ये संभव हो पाया धन्यवाद मैम हम आगे बढ़ते हैं और अगर कारिकर्ण सफल होता है तो इसका श्रे आपको जाता है इसका श्रे पूरी टीम को जाता है सबने सबने मिल जूल कर बहुत मेहनत करिए मेरीया सभी अभी वावकों से निवेदन है कि कृपया आपने विचार इस बारे में जरूर लिख कर बताएं कि आपको आज का कारिकर्ण कैसा लगा आपको बच्चों का परफॉर्मेंस कैसा लगा हमने पूरी कोशिश करी है कि हर एक बच्चे को एक फैर चांस अच्छा मौका दिया जाए और अकॉर्डिंगली मैं माफी चाहूंगी बीच-बीच में इंग्लिश का फ्रयोग कर रही हूं जैसे ही कि हमारे एक बच्चे ने बताया कि हमने हिंदी दिवस के लिए भी सबको निमंतरन दिया इंग्लिश में माफी चाहूंगी पर कुछ कर नहीं सकते हैं अब ये जबान पर इतने अच्छे से चड़ चुकी है मिली जुली भाषा कोशिश जारी है हम सब की भी कि हिंदी को उसके पूर्ण स्वरूप में उसके अच्छे रूप में जाने पहचाने और बच्चों को भी सिखाएं आपको आपके प्रोशाहन और सहीओ के लिए फिर से धन्यवाद देना चाहूंगी और आपसे निवेदन करूंगी कि अपने बिचार आपको कैसा लगा इस ये कारेक्रम हमें जरूर लिख कर बताएं धन्यवाद